स्वागत है फ्रेंट यूटूब चैनल रपेर टिक में देखे फ्रेंड हमारे पास एक नोक्या के मॉडल है इसमें माइक की प्रावल में फ्रेंड जो यहां पर देखिए जो गोल सा सरकल बना हुए फ्रेंड यहां से माइक का जो स्पार्कल है वो उखड चुका है आज हम इ कैसे इसके कनेक्शन करना है वो इस वीडियो में बताएंगे जैसे आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने फ्रेंड चलो वीडियो शुरू करते हैं फ्रेंड यह है हमारा जूनिवर्सल माइक इस माइक को हम जैसे नोक्या का जो 11-34 सेट है इसमें हम लगाएंगे और इसकी कनेक्शन कैसे करेंगे आगे के वीडियो में हम बता रहे हैं देखे फ्रेंड यह है 11-34 की बोर्ड यहां पर जो माइक उखडा हुआ है जहां पर ग यहां पर हम प्लस वाला वायर जोड़ेंगे और दूसरे साइड हम ब्लैक वाला देखे फ्रेंड हमने कनेक्शन किया हुआ है जो बैंटरी कनेक्टर के पास प्लस और दूसरे साइड जो बड़ा सा कैपिसेटर और रिजिस्टर डावर लगा हुआ है उस पर ब्लैक वाला म माइक जोड़ेंगे तो हमारा जो माइक प्रॉब्लम है पूरी तरह से स्वाल्फ हो जाएगा और पूरा हेंड्रेट परसंट काम करेगा यह आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर जरू करेंट थैंक्यू बाई बाई